Madhya Pradesh में उपचुनाव से पहले जोड़-तोड़ की राजनीति शुरू हो गई है। बीजेपी ने उपचुनाव से पहले कांग्रेस को कई झटके दिए। अब कांग्रेस ने भी बीजेपी के लोगों को तोड़ना शुरू कर दिया है। कांग्रेस के पुराने नेता ने एक बार फिर से कांग्रेस का दामन थाम लिया है। साल 2018 में उज्जैन के पूर्व सांसद prem chand guddu कांग्रेस से नाराज होकर बीजेपी में चले गए थे और अब 2 साल तक बीजेपी में रहने के बाद फिर से कांग्रेस ज्वाइन कर ली है। prem chand guddu के साथ उनके बेटे अजीत बौरासी ने भी कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण की है। सियासत के खेल में कब कौन किधर होगा, ये अनुमान लगाना आज भी मुश्किल है। पूर्व सांसद prem chand guddu बीते कई सप्ताह से पार्टी के खिलाफ बागी तेवर अख्तियार किए हुए थे। महाराज सिंधिया के बीजेपी में आने के बाद से ही गुड्डू उन पर हमलावर थे। उन्होंने कांग्रेस से बीजेपी में आए सिंधिया और तुलसी सिलावट के खिलाफ मोर्चा खोल रखा था। सिंधिया और उनके समर्थक तुलसी सिलावट पर जमकर बयानबाजी भी की थी। गुड्डू ने कहा था कि तुलसी सिलावट सिंधिया के चापलूस हैं। बता दें कि prem chand guddu ने सांवेर विधानसभा सीट पर होने वाले उपचुनाव में सिलावट को हराने का खुला ऐलान भी किया था। अब कांग्रेस में आते ही prem chand guddu ने Jyotiraditya Scindia पर निशाना साधते हुए कहा कि सिंधिया उनको निजी तौर पर कांग्रेस में रहते हुए प्रताड़ित करते थे। मैंने कांग्रेस भी ज्योतिरादित्य सिंधिया की वजह से छोड़ी थी, जिसके बाद वो कांग्रेस छोड़ बीजेपी में शामिल हुए और अब सिंधिया के बीजेपी में आने के बाद वो दोबारा कांग्रेस में आ गए हैं। आपको बता दें कि उज्जैन के पूर्व सांसद prem chand guddu लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी में चले गए थे, लेकिन पार्टी में अनदेखी की वजह से वो नाराज चल रहे थे। गुड्डू के तेवर को देखते हुए बीजेपी ने उन्हें नोटिस जारी किया था। नोटिस के जवाब नहीं देने पर बीजेपी ने prem chand guddu को पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया था। वहीं prem chand guddu का कहना है कि मैंने 9 फरवरी को ही पार्टी छोड़ दिया। कांग्रेस की सदस्यता ग्रहण करने के बाद prem chand guddu ने कहा कि अब 24 सीटों पर उपचुनाव में मैं प्रचार के लिए जाऊंगा। सभी सीटों पर सिंधिया को मैं सबक सिखाऊंगा। केंद्र मंत्री रहते हुए सिंधिया ने कभी मेरे संसदीय क्षेत्र पर ध्यान नहीं दिया। मैं कांग्रेस में आकर अच्छा महसूस कर रहा हूं। बहरहाल मध्यप्रदेश की सियासत में ये कयास लगाए जा रहे हैं कि बीजेपी में 2 साल रहने के बाद फिर से कांग्रेस वापस लौटने वाले prem chand guddu आगामी विधानसभा उपचुनाव में बीजेपी के तुलसी सिलावट के सामने सांवेर से अपनी उम्मीदवारी ठोक सकते हैं।